होता। आप देखिए, माता अंजनी एक श्रापित महिला है, लेकिन उसको श्राप से मुक्ति के लिए पवन देव सक्रिय हैं, शिव शंभु सक्रिय हैं। राजा दशरथ के यज्ञ में जो यज्ञ देवता हैं, अग्नि देव हैं, वो प्रसाद दे रहे हैं रानियों के लिए, लेकिन प्रसाद उनके लिए भी भिजवा रहे हैं। यानी एक बार माता अंजनी ने अपने अंदर की पात्रता को जगाया था तो सारे देवी देवता सक्रिय हो गए थे कि इसे श्राप से कैसे मुक्ति मिले और कैसे इसके गर्भ को पवित्र किया जाए और कैसे इसके गर्भ में युग पुरुष का जन्म।
ऐसी सुबह न आए, आए न ऐसी शाम, जिस दिन जुबां पे मेरी आए न शिव का नाम।
प्रेम से बोलिए भगवान शिवशम्भू की मां अंजनी घोर तपस्या करती है और भगवान शिवशम्भू का आह्वान करती है।
जय।
मार्ग मिल चुका है एक तपस्वी को, अपने जीवन के संताप से मुक्ति के लिए मार्ग मिला है। ऋषि ने बता दिया कि मार्ग क्या है। अब मार्ग जब पता चल जाता है तो भक्त को उस मार्ग पे चलना होता है। सिर्फ मार्ग जानने से जीवन में कल्याण नहीं होता, मार्ग पे चलने से जीवन में कल्याण होता है। लक्ष्य की प्राप्ति की सूचना से ही लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है। जब आप उस पे चलते हो, क्रियान्वित करते हो, कार्य करते हो, गतिविधि करते हो, तब जाकर आप कहीं पहुंच पाते हो। जिंदगी में हमेशा याद रखना, सड़कें तो सबके लिए बनी है, कुछ लोग सड़क के किनारे जिंदगी भर बैठे रह जाते हैं। कुछ लोग सड़क पे तेजी से चलते हैं, कुछ लोग थकते हैं, विश्राम करते हैं, फिर से चलना शुरू कर देते हैं और जरूर कहीं ना कहीं कभी ना कभी अपने लक्ष्य पे पहुंच जाते हैं। जिंदगी में याद रखना, सड़कों में कंकड़ पत्थर गड्ढे भी मिलेंगे, लेकिन जीवन का जो लक्ष्य है, जो मार्ग है, उस पे चलते रहना, चाहे रेंग के चलो, घसीट के चलो, लेकिन चलो, रुकना मत। थकान हो जाए विश्राम कर लेना, मगर फिर भी चलना। रेंगते रेंगते भी, कछुए के चाल से भी चलोगे तो किसी ना किसी दिन किसी ना किसी लक्ष्य पे पहुंच ही जाओगे। मां कहती क्या है, तपस्वी जो माता है अंजनी, उसको पता है मेरा लक्ष्य क्या है, पता है मेरा मुक्तिदाता कौन है, लेकिन वो मुक्तिदाता आएगा नहीं, बुलाना पड़ेगा। वो भगवान, वो ईश्वर, वो कौन है? शिवशम्भू हैं, आएंगे, मुक्त करेंगे, लेकिन वो शिवशम्भू हवाई जहाज की तरह आकाश में मंडराने वाली दिव्य शक्ति है।
वो हवाई जहाज मंडराते रहेंगे, लेकिन नीचे जमीन पे जब तक उसके उतरने की व्यवस्था कोई नहीं करेगा वो मंडराते रहेगा, उतरेगा नहीं कभी। वो उतरने की व्यवस्था एक भक्त को करनी पड़ती है, यानी एक भक्त को अपनी पात्रता जगानी पड़ती है, अपने मन की पात्रता, अपने तन की पात्रता, अपनी आत्मा की पात्रता जगानी पड़ती है। क्योंकि जब आत्मा को परम शुद्ध कोई नहीं करेगा तो परमात्मा कहां से अवतरित होगा। यानी प्रत्येक व्यक्ति को, माता अंजनी यहां क्या कह रही है, एक मां अंजनी एक साधारण स्त्री हैं, हम सभी माताओं बहनों की तरह हैं। दुनिया की सारी मां, दुनिया की सारी बहुएं, सारे पिता और माता यही चाहते हैं कि उनकी संतान बहुत अच्छी हो, दिव्य संतान हो, आत्मा परम आत्मा परमेश्वर की ही कोई संतान और अवतार के रूप में आए, सभी चाहते हैं, लेकिन कीमत नहीं देना चाहते उसकी। चाहते तो सभी हैं कि एक महान संतान मुझे प्राप्त हो, लेकिन कीमत नहीं देना चाहते। माता अंजनी इस दुनिया को बता रही है कि आने वाले समय में शिवशंभू के अवतार की मैं मां बनने वाली हूं, लेकिन मुझे अपनी पात्रता विकसित करनी पड़ेगी, मुझे अपनी पात्रता विकसित करनी पड़ेगी, नहीं तो शिवशंभू नहीं आएंगे। अक्सर आपने देखा होगा लोग कहते हैं मेरी हाथ की लकीरों की किस्मत की रेखा बड़ी अच्छी है, ऐसे बहुत लोग आपको मिलेंगे। किसी की कुंडली कोई देखकर कोई ज्योतिषाचार्य कहता है कि इसकी कुंडली में लिखा है ये एक दिन महान इंसान बनेगा, इसकी अच्छी नौकरी लग जाएगी, व्यापारी बनेगा, बड़ा आदमी बन जाएगा, लिखा रहता है। लेकिन जिंदगी के अंतिम पड़ाव में उसी कुंडली को कोई देखता है तो कहता है अरे इसकी कुंडली में तो बड़ा उज्जवल भविष्य लिखा था, लेकिन ये तो सामान्य जीवन ही रह गया। यानी वो जो कुंडली में लिखा हुआ जो भविष्य की रेखाओं की बात की गई है और ग्रह नक्षत्रों की बात की गई है, वो संभावनाओं की बात की गई है। कोई कुंडलिनी का कोई ज्योतिषाचार्य गारंटी के साथ नहीं कह सकता कि तुम जीवन में सफल हो ही जाओगे। प्रत्येक ज्योतिषाचार्य कहेगा, आप में से भी कोई अगर ज्योतिष के बारे में जानते होंगे तो आप गारंटी के साथ सौ प्रतिशत किसी को नहीं कह सकते कि हो ही जाएगा। आप कहेंगे संभावना है, प्रयास करोगे, यानी बीज रूप में आपकी किस्मत पड़ी हुई है। अब बीज को प्रसारित करने के लिए, अंकुरित करने के लिए बेहतर माहौल दोगे, सिंचाई करोगे, खाद पानी दोगे, सुरक्षा करोगे, तो एक दिन वो बीज बड़ा सा वृक्ष बनेगा और बहुत सारा फसल देगा या फल देगा। लेकिन मान लीजिए कि बीज की संभावना बहुत अटल है, लेकिन उस बीज को ले जाकर अनुकूल के जगह पे प्रतिकूल स्थान पे पत्थरों पे डाल दोगे, सिंचाई नहीं करोगे, मिट्टी नहीं दोगे, तो वो एक दिन बीज सूख जाएगा, सड़ जाएगा, खत्म हो जाएगा।
दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने अंदर सोई हुई क्षमता को, संभावनाओं का गला घोट देते हैं। माता अंजनी श्रापित स्त्री है। हनुमान जी की पूजा, उसके बेटे की पूजा होगी पूरी दुनिया में, लेकिन माँ भी कैसी होगी? साधारण नहीं हो सकती। साधारण माँ के गर्भ से साधारण बच्चे पैदा होते हैं। अगर आपको असाधारण बच्चा चाहिए तो असाधारण माँ बनना पड़ेगा, दूसरा कोई विकल्प नहीं है। भगवान कहते हैं जितनी पढ़ाई करोगे, जितनी योग्यता विकसित करोगे, उतना ही पुरस्कार मिलेगा। योग्यता कितनी विकसित करोगे उसी के अनुसार से पुरस्कार मिलेगा। यानी कि ये जो कथा है हनुमान जी की कथा, वो हनुमान जी की कथा की वो प्रक्रिया की बात कथा कर रही है जिसमें कथा कहती है कि हनुमान तो होंगे राम के भक्त, लेकिन हनुमान को बुलाने वाला भी कैसा होगा? वो कोई साधारण स्त्री नहीं होगी। तपस्या करती है शिव शंभु को, और एक दो दिन नहीं, बारह वर्ष तक, बारह वर्ष तक घोर तपस्या करती है। बारह वर्ष तक शिव शंभु को याद करती है। आप सोचिए, शिव शंभु को जब याद कर रही थी, शिव शंभु का नाम जाप कर रही थी, शिव शंभु की पूजा कर रही थी, तो क्या उसके मन में कभी भी बारह वर्ष तक कोई अमंगल के भाव आए होंगे? क्योंकि मंगल की पूजा कर रही है, मंगल की शुभ की पूजा कर रही है, शुभ को बुला रही है। तो जब शिव शंभु को बुलाती है और शिव शंभु का आह्वान करती है तो कभी बुरे विचार उसके मन में आएंगे? जिंदगी का एक नियम है, हमेशा याद रखना आप लोग। कल, कल ये कथा समापन है, कल की कथा का। जिंदगी बहुत लंबी है, बहुत बड़ी है। यहाँ पे भाई बहन भी बैठे हुए हैं, कल को आप लोग की भी शादियां होंगी। एक माँ जैसा सोचती है, एक पिता जैसा सोचता है, सोच का असर सिर्फ दिमाग पे नहीं होता, सोच का असर उसके डीएनए में होता है, उसका डीएनए बदल जाता है। आप अगर लगातार एक हफ्ते भी, अभी एक हफ्ते भी अगर रोज लगातार अच्छी सोच रखोगे, शुभ के विचार रखोगे ना, और अगर आपके डीएनए को एक हफ्ते पहले के डीएनए को चेक किया जाए और एक हफ्ते तक भगवान की भक्ति के भाव, प्रेम की भाव, करुणा की भाव के साथ चिंतन करोगे, एक हफ्ते के बाद अगर डीएनए के केमिस्ट्री को कोई चेक कर ले तो बता देगा एक ही व्यक्ति के दोनों डीएनए हैं, लेकिन ये डीएनए ज्यादा सकारात्मक है, ये डीएनए कम सकारात्मक है। यानी निरंतर हम ही ब्रह्मा हैं, निरंतर हम ही ब्रह्मा हैं और हम ही, हम ही ब्रह्मा बनकर अपने जीवन का सृजन कर रहे हैं निरंतर। और आप सभी को पता है कि व्यक्ति के डीएनए का ही ट्रांसफर होता है संतान के शरीर में और संतान के शरीर का निर्माण होता है। यानी माता और पिता का डीएनए जैसा होगा वैसे ही संतान का डीएनए होगा। यानी आप अपने संतान के जन्म के वक्त सिर्फ शरीर के निर्माण के लिए कार्य नहीं करते हो, आप उसके संस्कार के भी निर्माण की प्रक्रिया के कार्य करते हो निरंतर। अगर कोई माता और पिता अच्छे संस्कार वाले नहीं हैं, झगड़ालू हैं, कोई पिता बहुत झगड़ालू है, कोई माता बहुत झगड़ालू है, तो उम्मीद मत करना कि आपका बच्चा बहुत संस्कारवान बनेगा, उम्मीद मत करना। हो गया तो किस्मत की बात अलग है। अब जैसे रावण के खानदान में भी कोई विभीषण पैदा हो जाए तो बात अलग है, लेकिन सामान्य रूप से ऐसा होता नहीं है। एक मां के बारे में मुझे पता है, वो मां अभी इस दुनिया में है। उस मां के बारे में मैं आपको सच्चाई बता दूं कि अपने पति के साथ रहती थी, लेकिन कभी पति से पटी नहीं, हमेशा लड़ाई झगड़े, पति पत्नी में दोनों में लड़ाई झगड़े, खूब जम के लड़ाई झगड़े होते थे। इतना तक कि मां जब नाराज होती थी तो बोलती थी पति को कि तुम्हें तो जेल का चक्की पिसवाऊंगी, तुम पे केस कर दूंगी, तुमको पुलिस से पिटवाऊंगी, और गाली गलौज उल्टा सीधा। और पति की हालत कैसी, पति बेचारा कुछ नहीं कर पाया और रोज रोज के टॉर्चर को झेलते झेलते वो शराब पीने की आदत उसको लग गई। शराब पी लेता था, इसकी गाली गलौज सुनता था, झगड़े सुनता था, शराब पी के रात में सो जाता था। आदत लग गई, शराबी बन गया, शराबी बन गया। मां को लगा कि बस मेरा पति मेरे सामने बोल नहीं सकता, इसकी हिम्मत नहीं है बोलने की। मां खुश हो गई, मां को बड़ा अच्छा लगा, मेरे घर में मेरी चलती है। अब किसी भी स्त्री को जब उसके घर में उसका साम्राज्य हो जाएगा तो कहेगी वाह मेरे घर में मेरी चलती है, मेरे सामने छू तक नहीं कर सकता मेरा पति। तो उस मां को तो बड़ा अच्छा लगा। उसके बेटे और बेटी दोनों हुए। धीरे धीरे बेटी बेटी बेटे और बेटी बढ़ने लगे। और आज की सच्चाई क्या है कि उसी मां की जो बेटी बड़ी हुई, उसकी शादी हुई। अब अपनी मां को बचपन से उसने देखा था लड़ाई झगड़ा करते हुए और पैरों के नीचे अपने पति को दबा के रखते हुए जब देखा था, तो बेटी क्या अपने पति को पति परमेश्वर समझेगी? वो भी जाकर अपने पति से, यानी कि माताजी के दामाद से लड़ाई करना शुरू कर देती है। दो चार साल खूब जम के लड़ाई होती है, पति छोड़कर चला जाता है, वो बेटी आके अपनी माँ के पास बैठी हुई है घर में। तो अब वो माँ कहती है कि मेरे दामाद ने बुरा किया, लेकिन उस मां को नहीं लगा कि तुमने जो संस्कार दिया था अपने बचपन से अपनी बेटी को, लड़ाई झगड़े का संस्कार, जब तुम अपने पति से लड़ रही थी तो उस समय तुम्हें लगा नहीं कि तुम्हारी बेटी क्या सती सावित्री बनने वाली है, वो भी झगड़ालू बनेगी। वैसे ही तुम्हारा पति है शराब पीकर जिंदगी गुजार लेता है, कोई दूसरा दामाद निकलेगा, टेढ़ा निकल गया, छोड़ के चला जाएगा, क्या कर लोगी तुम? अभी वही बोझ, वही लड़ाई झगड़े का बोझ इसके सर पे आके बैठी हुई है और मां झेल रही है।
प्रत्येक माता और पिता अपने बच्चे के संस्कार का निर्माण खुद करते हैं। आप अगर बहुत अच्छे बनाना चाहते हो अपने बच्चे को तो आपको खुद बनना पड़ेगा अच्छा। गलती से भ्रम मत पाल लेना कि भगवान अच्छा बना देंगे। माता अंजनी यही कह रही है कि वो आएगा, मेरा पुत्र शिव शंभू के अवतार के रूप में आएगा, लेकिन उसके पहले मुझे अपने अंदर के डीएनए को बदलना पड़ेगा, संस्कार बदलने पड़ेंगे, ऐसे ही नहीं चला आएगा। भारत में एक नियम है कि भारत का संविधान कहता है कि आपको आजादी है, आप चाहे जिससे मर्जी शादी कर लो, ये पूरी आजादी है। भारत का संविधान जो अंबेडकर जी ने लिखा उसमें पूरी आजादी है, आप जिससे मर्जी शादी कर लो, कोई पाबंदी नहीं है, निजी जिंदगी है आपकी, किसी से भी शादी कर सकते हो। लेकिन वही संविधान एक नियम भी रखा है, अगर कोई भारतीय किसी विदेशी महिला से शादी कर लेता है या कोई भारतीय लड़की किसी विदेशी पुरुष से शादी कर लेती है तो किसी भी जिम्मेदार पद पे, सेंसिटिव पद पे उसको नहीं रखा जाएगा। जैसे आर्मी का हेड नहीं बनाया जाएगा उस पति को। अगर उसकी पत्नी विदेशन है और अगर महिला है, एयरफोर्स में है, नेवी में, आर्मी में है और बड़े पोस्ट पे है और उसने विदेशी पुरुष से शादी कर ली, तो तुरंत से सेंसिटिव पद पे, जो बहुत संवेदनशील पद है जिससे कि राष्ट्र की सूचना इधर उधर जा सकती है, तुरंत से उस पद से उसको हटाया जाएगा, दूसरा पद दे दिया जाएगा, लेकिन उस पद पे उसको नहीं रखा जाएगा, क्योंकि हो सकता है विदेशी इसका पति या विदेशी पत्नी इस सूचना को लीक आउट करके विदेश न भेज दे। आप देख रहे हो, एक तरफ भारत का संविधान आपको आजादी देता है, लेकिन दूसरी तरफ राष्ट्र की सुरक्षा को प्राथमिकता में रखकर आपके अनुसार से वो अपने नियम को भी बदल देता है। यानी आपके अंदर की जैसी पात्रता होगी उसके अनुसार से ही आपको पद मिलेंगे। जब दुनिया के पद आपकी पात्रता के अनुसार से मिल रहे हैं तो उस ईश्वर के लिए आपका गर्भ भी तो एक पद है, जहां वो आएगा, स्थान ग्रहण करेगा। वो गर्भ कैसा होना चाहिए, वो मिट्टी कैसी होनी चाहिए। किसान बीज लगाने से भी पहले मिट्टी को ठीक करता है। मिट्टी अगर अच्छी नहीं होगी तो कितनी भी अच्छी बीज डाल दोगे, फसल अच्छी नहीं हो सकती। यानी माता अंजनी क्या कर रही है? माता अंजनी को पता है बीज रूप में शिव शंभू आने वाले हैं, मिट्टी तैयार कर रही है। मिट्टी तैयार करने में समय कितना लगा? बारह वर्ष। पता नहीं वो मिट्टी में बीज कहां से आएगा, ये भी पता नहीं, वो भी पता नहीं, लेकिन फिर भी कर रही है। और देखिए कैसा चमत्कार होता है। कहते हैं, कथा कहती है कि राजा दशरथ बुजुर्ग होने लगे थे। राजा दशरथ, मतलब जीवन का चक्र कैसे चल रहा है, राजा दशरथ बुजुर्ग हो रहे हैं, दुखी हैं, उनको लग रहा है कि मेरी संतान का क्या होगा, मेरे साम्राज्य का क्या होगा, मेरी कोई संतान नहीं है, अब क्या करें।
तो पुत्रेष्टि यज्ञ करवाते हैं और जब यज्ञ कराते हैं तो उस यज्ञ से अग्निदेव प्रकट होते हैं। और अग्नि देव जब प्रकट होते हैं तो वो हाथ में एक प्याला लेकर निकलते हैं, कटोरी लेकर निकलते हैं, उसमें खीर थी। और अग्निदेव ने कहा था, यज्ञ के देवता ने कहा था कि हे राजन, ये ले जा, अपने रानियों को बराबरी से खिला देना, बराबर हिस्से में खिला देना, तुम्हें संतान की प्राप्ति होगी जो तुम्हारे साम्राज्य को आगे की तरफ बढ़ाएंगे, कुल का नाम रोशन करेंगे। राजा दशरथ बहुत खुशी खुशी से प्रेम से उस प्याले को लेकर आते हैं, तीनों रानियों में बराबरी से बांट देते हैं ईमानदारी से। जो दो रानी है, माता कौशल्या और माता सुमित्रा, जल्दी से खा लेती है, तुरंत से प्रसाद मिला खा लेती है। माता केकई अभी विचार कर रही है, माता केकई विचार कर रही है कि खाएंगे कोई बात नहीं। उसी समय एक चील, उड़ने वाली चील, कहीं से उड़ते हुए आती है और हाथ में कटोरी में जब खीर दिखाई देती है तो वो चील चोंच मारती है, उसमें पूरी कटोरी तो नहीं उठा पाती है लेकिन खीर उठा लेती है, चोंच में खीर भर लेती है और उसी खीर को लेकर वो उड़ जाती है। खीर को जब लेकर उड़ती है तो माता को आश्चर्य हुआ, माता केकई को कि मेरी खीर लेकर चली गई, कुछ अंश खीर का रह गया, कुछ अंश लेकर चली गई, उसको पता ही नहीं चला। माँ उस ग्रहण कर लेती है, माता केकई उस खीर को ग्रहण कर लेती है। लेकिन वही चील जब उड़ते उड़ते हुए आती है तो उस निर्जन वन प्रदेश में माता अंजनी तपस्या कर रही है और माता बार बार आकाश की तरफ देखकर कह रही है कि मेरे संताप से मुक्ति के लिए हे प्रभु आप ही संतान के रूप में आ जाओ, क्योंकि जब आप आओगे तो मैं इस संताप से, इस श्राप से मुक्त हो जाऊंगी। ऐसा बार बार वो आकाश की तरफ विनती करती है। जब विनती करती है, हाथों को फैलाकर विनती करती है, ठीक उसी समय चील जो उड़ रही थी ऊपर से, उसकी चोंच खुल जाती है और सीधा हाथ में वही खीर मिलती है। और खीर जब मिलती है तो राजा केसरी बगल में बैठे हैं, वो कहते हैं हे देवी ये क्या है? तो वो कहती है लगता है खीर है। तो ये हो ना हो ये आकाश देवता ने तुम्हारे आशीर्वाद के रूप में भेजा है, ग्रहण कर ले। और तुरंत से वो ग्रहण कर लेती है। यज्ञ कहीं और हो रहा है, खीर कोई और खा रहा है। तो प्रेम से बोलिए मां अंजनी की, भगवान शिवशम्भू की जय। मिला जो प्रसाद, और वहीं पवन देव भी सामने खड़े हो जाते हैं। और पवन देव से जब पूछती है देवता आप कौन है, तो उन्होंने कहा कि हे देवी, आपके श्राप से मुक्ति का समय चला आया है, भगवान शिवशम्भू का प्रसाद आपके पास चला आया है, उनके आने का समय चला आया है और मेरे पवन वेग से ये प्रसाद आपके पास चला आया है।
ये प्रसाद जो आपके हाथ में गिरा है, ये प्रसाद चला आया है, जो ग्रहण कर रही हो, ये आने वाला जो पुत्र होगा वो मेरा ही धर्मपुत्र होगा। आप देखिए, माता अंजनी एक श्रापित महिला है, लेकिन उसको श्राप से मुक्ति के लिए पवन देव सक्रिय हैं, शिव शंभु सक्रिय हैं। राजा दशरथ के यज्ञ में जो यज्ञ देवता हैं, अग्नि देव हैं, वो प्रसाद दे रहे हैं रानियों के लिए, लेकिन प्रसाद उनके लिए भी भिजवा रहे हैं। यानी एक बार माता अंजनी ने अपने अंदर की पात्रता को जगाया था तो सारे देवी देवता सक्रिय हो गए थे कि इसे श्राप से कैसे मुक्ति मिले और कैसे इसके गर्भ को पवित्र किया जाए और कैसे इसके गर्भ में युग पुरुष का जन्म। और वही समय था जब भगवान बजरंग बली का जन्म होता है। तो प्रेम से बोलिए भगवान बजरंग बली की, माँ आद्य भगवती की जय हो।